ब्राजील के साव पावलो के समीप एक वीमान के दुरगटांगरस्तो होने के कारण 62 लोगों की मौत बताई जा रही है। आपको बता दें वीमान में 58 यात्तियों सही ते 4 चालक सदस्य सवार थे। सभी लोगों की मौत होने की खबर सामने आ रही है। प्लेन क्रैश होने का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया है। इस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि वीमान अचानक से हवा में घूमने लगा और अनियंत्री तो होकर तेजी से जमीन की ओर गिरने लगा। जहां वीमान गिरा वहाँ पर अफरा तफरी का महौल हो गया। साथी वीमान की गिरते वक्त उसमें तेज लप्टें और धूआ भी उठने लगा।